नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी एक रोचक, एक इंटरेस्टिंग एक ऑर्डर जो है वो Delhi High Court ने पास किया। Delhi High Court ने ऑर्डर दिया कि एक 60 साल के जो दंपत्ति हैं, एक बूढ़ा बूढ़ी जो हो गए, जो 60 साल के हैं, उनका जो एक बेटा था वो जिसकी डेथ हो गई थी, अब उस मरे हुए पुत्र की जो वीर्य है वो इनको दिया जाए। अब ये जो आदेश है हाई कोर्ट ने दिया है, अब ये कैसे ये मामला हाई कोर्ट के सामने आया, ये भाई वीर्य जो है वो इस बेटे ने क्यों कहाँ पर रखा था, क्यों रखा था, किस लिए रखा था, ऐसा क्या हो गया था कि यहाँ पर जो स्पर्म है उसको प्रिजर्व करने की जरूरत आ गई थी, और ये कौन से एक्ट के तहत जो वो इस संपत्ति, इस संपत्ति के, इस दंपत्ति को दिया गया, इस कपल को दिया गया। तो एक बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने इंटरेस्टिंग तौर पर निकल कर आती हैं और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी सारे एक्ट यहाँ पर आप पढ़ने पढ़ेंगे जहाँ पर ये जो मामला जो है या सुप्रीम या हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है उन एक्ट्स का यूज करते हुए इन दंपति के फेवर में वो ऑर्डर दिया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से आप उस टेलीग्राम चैनल पर पहुंचेंगे तो आपको यहाँ से आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बस अब आप आगे चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। तो देखिए, Delhi High Court ने पिछले सप्ताह, यानी ये मामला जो वो तेरह अक्टूबर का है, तो पिछले सप्ताह क्या था, यानी कि तेरह अक्टूबर के आसपास समझ लीजिए, एक साठ वर्ष के जो दंपति एक कपल है उनको एक ऑर्डर दिया, मतलब उनके लिए एक उनके फेवर में ऑर्डर गया। उनको कहा गया कि जो मृत बेटे हैं, उनका जो मृत बेटे का जो शुक्राणु है, जो स्पर्म है, उनका जो सैंपल था वो उनको दिया जाए। क्यों दिया जाए भाई? पहले जो है ये मरणोपरांत, देखिए जो हॉस्पिटल के अंदर ये शुक्राणु, ये जो स्पर्म सैंपल रखे गए थे, उन्होंने मना कर दिया था कि हम आपको नहीं देंगे। ये जो साठ साल के जो दो कपल हैं वहां गए थे पहले हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल हॉस्पिटल में जाने के बाद उन्होंने मना कर दिया था कि देखिए हम आपको नहीं दे सकते, आप जाइए हाई सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, जिसका दरवाजा खटखटाना है वहां आप जाकर, आप अगर वहां से ऑर्डर निकलवा के लेके आते तो हम आपको देंगे। तो ये गए, इनके फेवर में वो ऑर्डर निकल कर आया और उनको कहा गया कि हाँ आप उसके हकदार हैं, आप जाकर वो स्पर्म सैंपल ले सकते हैं। क्लियर हुआ? अब ये क्या हुआ, जिससे प्रभावी रूप से मरणोपरांत सहायक प्रजनन का मार्ग प्रशस्त हो गया। मतलब कि अब एक ऐसा हमारे सामने रास्ता निकल कर आता है कि कोई व्यक्ति मर जाता है तो वहां पर रिप्रोडक्शन, असिस्टेड रिप्रोडक्शन को लेकर भी काफी सारे रास्ते खुल जाते हैं। इस कैसे रास्ते खुल जाते हैं, इसको हम इस वीडियो के अंदर ही कवर करने वाले हैं। तो पहले एक बार जरा मामला देख लीजिए। देखिए काफी इंपॉर्टेंट है ये डेट दो हज़ार बीस में। दो हज़ार बीस में जो ये व्यक्ति था, तीस साल का व्यक्ति था, इसको कैंसर हो गया था। कैंसर होने के कारण क्या हुआ, इसकी डेथ हो गई थी। तो इसके जो माता पिता ने Delhi High Court का रुख किया था इसकी डेथ के बाद, इसमें अपने बेटे की डेथ के बाद, क्योंकि एक अस्पताल में इनके बेटे ने क्या कर रखा था, अपने जो स्पर्म है उसको प्रिजर्व करके रखा था, क्रायो प्रिजर्व करके रखा हुआ था। लेकिन जो हॉस्पिटल वाले हैं उन्होंने ये जो लड़का था इसके माता पिता के ये जो सैंपल है, स्पर्म सैंपल, इनको देने से मना कर दिया था।
जैसा मैंने कहा कि उन्होंने कहा था कि आप जाके हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के पास जाइए, अगर आपको वहां से ऑर्डर मिल जाता है तो हम आपको वहां पर ये सब चीजें दे देंगे। अब ये क्यों इन्होंने, ये जो लड़का है इसने क्यों, 30 साल का जो व्यक्ति था, इसने क्यों अपने जो स्पर्म का स्पर्म का जो सैंपल है वहां पर क्रायो प्रिजर्व करके रखा हुआ था। देखिए जो Cancer रोगी होते हैं ना, उनके बीच में काफी ज्यादा एक कॉमन चीज होती है कि जो अपने शुक्राणु बैंकिंग, आम बात है, शुक्राणु बैंकिंग मतलब कि अपने स्पर्म को बैंक करना यानी प्रिजर्व करके रखवाना, बहुत एक आम बात होती है। क्यों होती है? क्योंकि देखिए जो Cancer के दौरान जो है वो रेडिएशन होती है, कीमोथेरेपी होती है, जो इस Cancer उपचार के कारण जो शुक्राणु होता है उसकी संख्या के अंदर या जो उसकी क्वालिटी है वो काफी ज्यादा प्रभावित हो जाती है, जिससे आगे चलकर पिता बनने की संभावना बहुत कम हो जाती है। तो ये क्या करते हैं कि अपने अपने मतलब कि अगर इनका Cancer ठीक हो जाता है, ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों का ठीक भी होता है, तो भाई उनको आने वाले टाइम में उनको संतान की प्राप्ति हो, इसलिए वो अपने स्पर्म को पहले ही बैंकिंग मतलब कि प्रिजर्व करके रखवा देते हैं। अब इस जो व्यक्ति है इसने भी ऐसा ही किया था। अस्पताल ने मृतक के माता-पिता को जो ये जो संरक्षित शुक्राणु जो यानी कि जो प्रिजर्व करके जो स्पर्म रखा गया था, इसको जारी करने से यानी उनको देने से मना कर दिया और उन्होंने तर्क दिया। क्या तर्क दिया कि देखिए ये जो आप स्पर्म हमसे ले रहे हैं इसके लेकर हमारे पास कोई भी दिशा निर्देश नहीं है। भाई कोई दिशा निर्देश कैसे नहीं है, किसको देंगे किसको नहीं देंगे। भाई आपने जब पहले जो स्पर्म सैंपल रखा था तब आपने पूछा तो था ना कि किसको देना है किसको नहीं देना है। तो इन्होंने कहा कि देखिए हम किसको दे सकते हैं, हम जीवन साथी को दे सकते हैं कि अगर यहाँ पर इस व्यक्ति की वाइफ होती तो डेफिनेटली हम उसको दे देते, लेकिन यहाँ पर जीवन साथी ही नहीं है तो किसको दें भाई, ये दिशा निर्देश हमारे पास नहीं है। जिसका अर्थ हुआ कि उचित न्यायालय के आदेश के बिना ये जो स्पर्म है वो हम आपको नहीं दे सकते। तो ये ये जो हॉस्पिटल ने ये बात बोल दी थी, जो ये माता पिता हैं इनको, इसके कारण जो याति, या, याचिका करते हैं उन्होंने अपने बेटे की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए, भाई विरासत यूं थी कि एक आगे पीढ़ी बढ़े, इसके लिए अब एक पोते के, अब पोता समझ लो या पोती समझ लो, देखो ये तो मैंने ग्रैंड चाइल्ड जो है यहाँ से कॉपी पेस्ट किया और यहाँ पर पोता लिखा गया। अब सोचो कि ये पोते के यहाँ पर भेदभाव कर रहे हैं या पोती नहीं मांग रही है लोग, तो ऐसा नहीं है, ये सिंपल समझिए, ये गूगल ने ही ट्रांसलेट करके यहाँ पे सेम रख दिया। तो पोते की परवरिश, पोते या पोती की परवरिश करने की इच्छा के साथ न्यायालय से कहा, यानी कि हाई कोर्ट से हस्तक्षेप करने की मांग की कि आप इंटरसेप्शन यहाँ पर आइए, इंटरवेंशन कीजिए यहाँ पर। और उन्होंने अपनी बेटी के समर्थन के साथ उन्होंने कहा कि जो आपने फ्रीज करके जो ये जो स्पर्म सैंपल रखा हुआ है उसको उपयोग करके surrogacy के माध्यम से होने वाले किसी बच्चे की पूरी जिम्मेदारी लेने के लिए पूर्ण रूप से तैयार है। ये माता-पिता जो थे, इस व्यक्ति के माता-पिता ने ये बात बोली हाई कोर्ट, हाई कोर्ट में जाकर कि ये जो फ्रिज या जो प्रिजर्व करके जो स्पर्म रखा हुआ है हम इसका यूज करेंगे, डेफिनेटली हम surrogacy के माध्यम से एक जो बच्चा जो भी पैदा होगा, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, हम उसकी पूर्ण रूप से जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हैं। ये बात यहाँ पर बोली गई।
अब इसके बाद कानून क्या बनता है, क्या कोई लॉ है इसके अंदर? देखिए यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक चीज बोली कि डेट क्या थी जब इस व्यक्ति की मृत्यु हुई, वो 2020 थी। यही आपको समझना है, फिर यहीं पर आके केस फंसता है यहाँ पर। तो देखिए एक कानून आता है हमारे पास ART, इसको शॉर्ट फॉर्म में ART कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है assisted reproduction reproductive technology act 2021। Hindi में इसको बोलेंगे सहायक प्रजनन तकनीक अधिनियम 2021, जिसमें क्या बात बोली गई है कि सभी प्रजनन और कृत्रिम गर्भाधान प्रक्रियाओं के रेगुलेशन और पर्यवेक्षण से संबंधित है। क्लियर। अब ये तो हो गया कि भाई इसके अंदर रेगुलेशन है, सुपरविजन है कि जो फर्टिलिटी है आर्टिफिशियल हो गया, जो उसको लेकर यहाँ पर कानून बनाए गए हैं। फिर एक और चीज बोली गई है सहायक प्रजनन तकनीक नियम 2022, इसमें यह बात बोली गई है मरणोपरांत, यानी अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो शुक्राणु यानी जो, जो एक स्पर्म है उसकी पुनर्प्राप्ति, उसको लेकर कानून भी वहां पर रखे गए हैं कि प्रक्रिया निर्धारित करता है, उसकी प्रक्रिया यहाँ पर बताई गई है कि किसको मिलना चाहिए। एक कानून है हमारे पास। हालांकि यह केवल उन परिदृश्यों के लिए जिम्मेदार है जहां मृतक विवाहित है और पुनर्प्राप्ति चाहने वाला व्यक्ति जीवन साथी है। देखिए ये लाइन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये किन के ऊपर लागू होता है अगर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको देखेंगे, हाँ, और it only accounts for scenario where the deceased is married, जो मरा हुआ जो व्यक्ति है वो शादीशुदा हो, and the person seeking retrieval is a surviving partner, और उसका एक सर्वाइविंग पार्टनर हो, वहां पर ये चाहता हो कि मुझे वो स्पर्म मिले यहाँ पर। तो यहाँ पर ये लाइन काफी इंपॉर्टेंट है, तो ये बात बोल दी गई। अब इस लाइन के तहत तो देखा जाए तो वो तो भाई जो माता पिता हैं वो जो मांग रहे थे स्पर्म सैंपल, वो तो बिल्कुल गलत था कि भाई यहाँ पर हमारे सामने देश में कानून तो लिखा हुआ है कि ये तो नहीं मिल सकता माता पिता को। क्यों नहीं मिल सकता? क्योंकि यहाँ पर तो वाइफ की बात बोली गई है। ऐसे ही स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने इस मामले में जो मामला चल रहा था अदालत के समक्ष एक हल्फनामा, एक तर्क दिया। उन्होंने कहा कि देखिए कानून का उद्देश्य अदालत द्वारा, देखिए ये बात बोली गई कि मरणोपरांत दादा दादी के रूप में संदर्भित मामले में लागू नहीं होता, क्योंकि जो अभी हाल ही में हमारे देश के अंदर कानून चल रहा है वहां पर मरणोपरांत जो स्पर्म है वो दादा दादी को दिया जाए, ऐसा कहीं पर भी कोई कानून हमारे पास नहीं है। ये बात इन्होंने बोल दी। किसने बोल दी? स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने बात बोल दी। इसने कहा कि surrogacy विनियमन अधिनियम 2021 केवल surrogacy के लिए चिकित्सा आवश्यकताओं वाले इच्छुक जोड़ों या महिलाओं पर लागू होता है। भाई surrogacy का आप यूज करके बच्चा पैदा करवाना चाहते हैं, डेफिनेटली ठीक है, लेकिन ये किन पे लागू होता है? जो एक इच्छुक जोड़े होते हैं या फिर कोई महिला होती है वहां पर उनके ऊपर लागू होते हैं। यानी महिलाओं पे, महिला किसकी, जो मर गया व्यक्ति है उसकी महिला यानी उसकी वाइफ की बात यहाँ पर हो रही है। और दादा दादी को इच्छुक दादा दादी के रूप में कवर नहीं करते हैं। अब कोई दादा दादी आके बोले, यानी ऑब्वियसली ये दादा दादी तो बनेंगे वहां से अगर कोई बच्चा पैदा होता है, चाहे वो लड़का या लड़की, तो उनके लिए ये कानून नहीं है। तो यहाँ पर दो कानून है हमारे पास और ये दोनों कानून ये कहते हैं कि ये जो Sperm sample है वो इनको नहीं दिया जाना चाहिए था। तो ये बात होगी क्लियर। तो इनको मिला कैसे? देखिए अब इंटरनेशनल प्रैक्टिस भी आती है। अब इस मामले में क्या किया, जो समिति भारतीय न्याय शास्त्र के साथ जो याचिकाकर्ताओं ने दुनिया भर के अन्य न्याय शास्त्रों पर भरोसा किया, उन्होंने खंगाला दे पूरी दुनिया के अंदर कहां पर ऐसा केस हुआ जिनमें से कोई कई स्पष्ट सहमति के साथ मरणोपरांत प्रजनन की अनुमति देते हैं। उन्होंने ऐसे कानून निकाल कर आए, लेकर आए, या फिर ऐसे केस वो लेकर, लेकर आए हमारे देश के अंदर कि देखिए यहाँ पर भी किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई थी, मृत्यु होने के बाद यहाँ पर जो है मरणोपरांत जो प्रजनन की अनुमति यहाँ पर दी जा रही है, जो व्यक्ति मर गए उसके माता पिता को कि भाई वो Sperm sample उनके माता पिता को दिया जाए। ये, ये एक तरीके से काफी सारे केस ये निकाल कर लेकर आए। उदाहरण के लिए उरुग्वे जो है वो लिखित सहमति के साथ, लिखित सहमति मांगता है कि मरणोपरांत प्रजनन की अनुमति देता है, जो मृत्यु के एक साल बाद वैध है। बेल्जियम के अंदर ही मृत्यु के बाद छह महीने की एक वेट करना पड़ेगा, उसके बाद क्या है अनुमति दे सकते हैं, और हालांकि अगर अनुमति लेनी है तो दो साल के भीतर वो काम भीतर किया जाना चाहिए। ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया में विक्टोरिया राज्य में दो गवाहों की उपस्थिति में लिखित या मौखिक सहमति के बाद रोगी समीक्षा पैनल से अनुमोदन के बाद मरणोपरांत प्रजनन की अनुमति देता है। यहाँ पर भी ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी कानून है कि अगर कोई व्यक्ति मर गया तो उसके माता-पिता चाहते हैं वो Sperm sample लेना तो वो ले सकते हैं। कैसे? एक रिटर्न एप्लीकेशन देंगे या फिर मौखिक बोल कर देंगे। सिर्फ उनके सामने क्या होना चाहिए, दो गवाह वहां पर होने चाहिए, उनकी फिर एक पैनल होगा, जो एक पैनल यहाँ पर इंग्लिश में बोले पेशेंट रिव्यू पैनल, जो इस बात की पुष्टि करेगा। ये जीवित माता-पिता के लिए परामर्श भी अनिवार्य करता है। कनाडा हो गया, यूके हो गया, दोनों में मरणोपरांत प्रजनन के लिए यहाँ पर भी लिखित सहमति की आवश्यकता होती है। इजराइल में भी माता पिता, लेकिन अब देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज आती है, इजराइल में जो माता पिता है उनको बाहर रखा गया, केवल मृतक जो है उसकी महिला साथी को शुक्राणु के नमूने का उपयोग करने की अनुमति है। अब इजराइल में यह बात आ गई कि भाई देखिए अगर कोई दंपति है, कोई माता पिता है, वो अपने बेटे का अगर Sperm जो है वो लेना चाहते हैं, उसने प्रेजर्व करके रखा है, तो वो उसको नहीं मिलेगा। वो किसको मिलेगा? जो लड़का, जो व्यक्ति है उसकी डेथ हो गई है तो उसकी वाइफ को वहां पर वो दिया जाएगा। तो यहाँ पर लेकिन एक एग्जाम्पशन भी यहाँ पर है। देखिए उस एग्जाम्पशन का यूज किया है Delhi High Court ने। यहाँ पर क्या बोला, देखिए Delhi High Court के फैसले यूज किया। अब यहाँ पर क्या है, युद्ध में मारे गए एक 19 वर्षीय सैनिक के माता पिता ने अपने बेटे के शुक्राणु का उपयोग मरणोपरांत करने की कानूनी अनुमति प्राप्त की, जिसके बाद एक लड़की पैदा हुई। ये का, ये केस भी ये लेकर आए Delhi High Court के सामने। तो ये इंटरनेशनली भी घूमे, मतलब घूमे नहीं, यहाँ से केस इन्होंने निकाला, ये Delhi High Court के सामने पेश किया। लेकिन हमारे सामने दो दो कानून मैंने अभी आप लोगों के सामने दिखाए, वो दो कानून तो देखिए बाहर के देश के, बाहर देश के कानूनों से तो हमारा देश चलता नहीं है, हम तो हमारे देश में जो कानून लागू है हम तो उसी के अकॉर्डिंग काम करेंगे। तो इन्होंने तो बस एक तरीके से केस निकाल कर दिखा दिया कि देखिए ये होता है, ये बहुत से देश के अंदर ऐसा हो भी रहा है। तो अब बात करते हैं निर्णय कैसे निकाला गया? तो सबसे पहले जो न्यायालय ने याचिका, ये जो याचिका करते हैं उनके साथ एक सहमति जताई। जो ए आर टी मैंने आप लोगों को बताया ना, A R T, A R T कब आया? 2021 में आया। अब यहाँ पर जो ये माता पिता हैं, इनके बेटे की डेथ कब हो गई थी? वो 2020 में हो गई थी। अब केस फंस गया यहाँ पर। भाई 2021 में के जो आप ले कानून लेके आ रहे हो, उसके बेटे की मृत्यु हो गई 2020 में। तो हमारे देश की जो कानून व्यवस्था ये कहती है कि जब वो कानून आएगा उसके बाद से वो कानून लागू होगा, उससे पहले के जो केस है वहां पर वो कानून लागू नहीं होगा। तो ये बात इन्होंने यहाँ बोल दी कि भाई आप जो कानून लेकर आ रहे हो जिसमें बोला गया है अगर व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, अगर उसका स्पर्म जो है वो प्रिजर्व करके रखा गया है तो उसकी वाइफ को मिलना चाहिए। ये तो आप 2021 में कानून बना के बोल रहे हो, लेकिन 2020 में तो ये कानून था ही नहीं, जहां पर तो वाइफ भी ले सकती है इसका मतलब, उसके माता पिता भी ले सकते हैं इसका मतलब। तो ये 2020 की बात आ गई। तो जो हाई कोर्ट है उन्होंने इस बात को स्वीकार कर लिया कि हाँ भाई ये बात तो सही बोल रहे हैं बिल्कुल। फिर पत्नी या पति या पत्नी की अनुपस्थिति में सवाल उठता है, क्या मौजूदा कानून के तहत मरणोपरांत प्रजनन पर कोई प्रतिबंध है? मतलब एक क्वेश्चन हमारे सामने ये उठता है कि पत्नी या पत्नी तो दोनों ही नहीं है, तो क्या मौजूदा कानून है हमारे पास कि इस प्रक्रिया को वो प्रतिबंध करें कि अगर उसके माता-पिता लेने आए हैं स्पर्म सैंपल तो उनको वो प्रोहिबिट यानी इनकार करे? तो इसका आंसर आता है नहीं, ऐसा कोई हमारे पास कानून नहीं है। ऐसे किसी भी प्रतिबंध के अभाव में यह न्यायालय उस प्रतिबंध को पढ़ने में असमर्थ है, मतलब प्रतिबंध तो है ही नहीं, जहां कोई प्रतिबंध मौजूद नहीं है, यानी कि न्यायालय ने ऐसा कहा कि भाई यहाँ पे तो प्रतिबंध है ही नहीं, हम इनको रोक ही नहीं सकते, तो ये हो गया। दूसरा ये बात बोली गई, न्यायालय ने याचिकाकर्ताओं की एक तर्क को और स्वीकार कर लिया। उन्होंने बोला कि जो वीर्य है उसके नमूनों को संपत्ति माना जाए। भाई संपत्ति कैसे माना जाए भाई? संपत्ति तो होती है ऑब्वियसली, क्योंकि यह व्यक्ति की जैविक सामग्री का हिस्सा है। ठीक जैसे ही मानव शव, जैसे ऑब्वियसली कोई व्यक्ति मर गया तो जो मृत व्यक्ति था, उनका बेटा था, वो उनके शरीर पर हक किसका हो गया? उसके माता पिता का ही। उनके अंगों के ऊपर किसका हक हो गया? उनके माता पिता का। ऐसे ही जो स्पर्म है वो एक जैविक सामग्री का हिस्सा है, तो इसलिए उसको संपत्ति माना गया। अब यहाँ पर संपत्ति माना गया तो यहाँ पर संपत्ति के बाद क्या हुआ भाई? तो माता पिता, जो मृतक के माता पिता नमूनों को जारी करने के हकदार हैं, यानी इस पर न्यायालय ने हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम का हवाला दे दिया भाई। यहाँ पर एक और एक्ट आ गया हमारे सामने जिसके अंदर हिंदू हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम के तहत हवाला देते हुए हाई कोर्ट ने कहा कि जहां माता पिता को पति या पत्नी या बच्चों की अनुपस्थिति में मृतक के क्लास वन कानूनी उत्तराधिकारी माना जाएगा। अब यहाँ पर ना तो वो जो व्यक्ति है तीस साल का जिसकी डेथ होगी, ना उसकी पत्नी है ना उसके बच्चे हैं, तो उसके जो भी संपत्ति है उसके ऊपर किसका अधिकार होगा? जो ये कानून बोलता है। अरे क्या हो गया, एक मिनट, कहाँ गए हम, आगे चलते हैं। हाँ, जो क्लास वन जो हमारे जो हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम में बोला गया, जो क्लास वन के उत्तराधिकारी हैं, उत्तराधिकारी कौन होगा? जब पत्नी नहीं है, बच्चे नहीं है, तो कौन होगा? माता पिता होंगे। तो जो भी जैविक संपत्ति जो इसको बोला गया है, जैविक सामग्री, वो किनको दी जाएगी? वो इनके माता पिता को दी जाएगी। ये बात बोल दी। अब ये कानून जो है आप लोगों को समझ में आ गया कि कानून क्या है, ये केस कैसे यहाँ पर आगे बढ़ा। अब इससे जो है मिसाल भी और चिंताएं दोनों व्यक्त होती हैं। मिसाल कैसे, देखिए ये एक निर्णय जो मिसाल कायम करता है कि पति पत्नी के अलावा कोई और भी, कोई और भी पक्ष मृत व्यक्ति के जो एक तरीके से प्रिजर्व किए हुए, जो फ्रीज किए हुए जो अंडे हैं, जो शुक्राणु है, उनको वापस पाने के लिए न्यायालय में दावा कर सकते हैं। हालांकि हाईकोर्ट ने, हाईकोर्ट के निर्णय में यह भी चेतावनी दी गई है कि इस तरह के कब्जे का हस्तांतरण स्वचालित नहीं हो सकता, यानी ऑटोमेटिक नहीं हो सकता। आप आइए, बाकायदा इन सब चीज़ों का एक तरीके से उनको रिव्यू किया जाएगा, सब चीज़ों को देखा जाएगा। ये बात बोली। यह महत्वपूर्ण है कि मरणोपरांत प्रजनन कई नैतिक प्रश्न उठाता है। भाई कैसे कि देखिए, मृतक के द्वारा सहमति की धारणा से लेकर इस तथ्य तक कि जन्म लेने वाला बच्चा एक अनुवांशिक माता पिता के बिना बड़ा होगा। कि वो जो बच्चा है, अभी जो, जो ये व्यक्ति था तीस साल का, तीस साल का जो व्यक्ति की डेथ हो गई, अब डेथ के बाद यहाँ पर जो स्पर्म है वो उसके माता पिता को मिल जाएगा। माता पिता क्या करेंगे, surrogacy के माध्यम से वहां पर एक बच्चा हो जाएगा, वो चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। अब वो जो बच्चा हुआ है वहां पर वो उसके जो एक तरीके से अनुवांशिक जो पेरेंट्स हैं वो नहीं है, वो नहीं है, यानी कि उसके पिता ही, माता पिता तो है ही नहीं, उसके ग्रैंड पेरेंट्स हैं, यानी दादा दादी तो हैं। तो यहाँ पर एक सवाल बड़ा ही एक नैतिक सवाल यहाँ पर खड़ा हो जाता है कि क्या ये सही है या गलत है इसके ऊपर। भले ही इस मामले में ऐसा था, ये जहाँ पर ये बात बोली गई, ये जो मामला है वो दंपति के पक्ष में तो गया, लेकिन यहाँ पर ये, ये जो मामला है ऐसा कोई दावा तो नहीं उठा यहाँ पर, लेकिन ऐसा दावा पारिवारिक संरचना से जुड़े मुद्दों की जटिलता को भी प्रस्तुत करता है। जटिलता कैसे प्रस्तुत करता है, देखिए अब ऑब्वियसली मरणोपरांत दादा दादी जो है वो बनना एक क्यों चाहते हैं, वो इसलिए चाहते हैं कि देखिए हमारी जो संतान है उस वो वंश जो है वो चलता रहे। वो वंश कैसे चलता रहेगा, तो यहाँ पर बोला गया पितृसत्तात्मक मूल्यों की उत्पन्न होगी। कैसे उत्पन्न होगी, ऑब्वियसली लड़का होगा, लड़का होगा तो क्या होगा कि वहां पर वो वरीयता एक पितृ, पितृवंशीय जो है वंश को जारी रखने में सहायता मिलेगी। तो ये बोला गया कि ऐसी चीजें जो है वो पितृसत्तात्मक को बढ़ावा दे सकती हैं, ये बात बोली गई। तो ये चिंताएं, मिसाल, ये दोनों सब चीजें हमारे सामने निकल कर आती हैं। उम्मीद है कि आज का टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गया होगा, जो कानून है हमारे देश में उनको समझ में आ गया होगा। फिर से आपको बता देता हूँ, पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया मिलेगा, तो आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो सीधा टेलीग्राम चैनल पे जाएंगे, जहां पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी, आप उसको वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बहुत ज़्यादा पसंद आ गई है तो ऑब्वियसली शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ और भी जहाँ पर भी आपके सोशल हैंडल्स हैं हर जगह। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.